So Realme Buds S6 Pro is finally here. क्या ही Oppo Enco Air 3 Pro and OnePlus Buds 3 से better है? Well, we'll find it out. I mean by the end of this video. पहली चीज़ क्लियर कर देता हूँ, इनकी प्राइज अभी वीडियो बनाते डाएं 5,000 रुपीज है और इनमें 1 एर की वारेंटी मिलती है. और अगर आप बुमनेश्वर से हो, तो आप Realme Exclusive Store पे जाके फोन, TWS, TV, हर Realme Exclusive चीज़ खरीद सकते हो. ये रुपाली स्कूर पे मौजूद है. बाकी सारी डीटेल स्टोर की मैंने डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखिए. जाके चकाउट कर लेना. So, Buds Air 6 Pro का जो केस है, वो शिमरी, शाइनी, ग्लॉसी, नन्दलेस, प्रीमियम लुकिंग है. And LED इंडिकेटर, टाइप सी पोर्ट और पेरिंग बटन के साथ आता है. And इसके हिंज के क्वालिटी भी काफी बढ़िया लेगी. TWS की बात करूँ, तो ये भी बहुत ही जादा शाइनी हैं, ग्लॉसी हैं. लेगिन इनकी fit and comfort मुझे बहुत ही जादा पसंद आई, बट ये काफी जादा subjective है. वैसे हाँ, दिखने में ये Realme Birds Air 5 Pro जैसे ही दिखता है. And इसमें touch gesture smooth है, accurate है, and of course, customizable है using Realme Link App. And obviously, weird detection भी मिल जाता है इनमें. 11 mm के dynamic drivers मिल जाता है, and 6 mm के tweeter मिल जाता है. So basically, दो ठो driver दिया है रहे भाई, and इसके बारे में मैं audio section में आपको बता दूँ. By the way, इनमें IP55 की rating है, so yes, dust and water resistant दोनों हैं ये. Connectivity की बात करूँ, तो throughout the testing एकदम stable connectivity थी, and इसमें Bluetooth version 5.3 मिल जाता है, dual pairing का support है, which works absolutely fine, and LDAC भी मिल जाता है. और हाँ, LDAC से आपके music experience में definitely फरक पड़ता है. Drivers के अगर मैं बात करूँ, तो भाई, ये last year, birth year 5 pro से better tune drivers हैं, जब ही same drivers है, but much better way में tune किये गए हैं, क्यों मैं बताता हूँ, अब इनका जो bass है, वो highest volume पे crackle नहीं करता है, last time की तरह, and treble definitely better हुआ है, vocals अच्छे थे, अभी भी बढ़िया है, so overall music quality भाई, top notch है, and treble और bass तो जाता है, real milling cap में, तो अगरा bass lover हो, तो आपको तो 100% पसंद आएंगे, rumbling bass effect मिलता है, and you will love it, treble भी clean है, crisp है, highest volume पे मुझे लगता है, थोड़े से over sharp हो जाता है, but that's fine, क्योंकि इतने high volume पे, most of us are not going to use these TWS, बाकी equalizer को आप कस्टमाइज कर सकते हो, इसकी सुप सुविदा Even better, इसका ANC, 50DV का, भाई, मुझे अभी तब OnePlus 3 का जो ANC था, वो best लगता था, लेकिन ये उनके बराबरी पे आगे है, इनका भी जो ANC है, एकदम top notch है, transparency mode की बात करूँ तो थोड़ा सा aggressive है, हमेशा की तरह, मेंपो वैसे इतना जादा transparency mode से फरक नहीं पड़ता है, लेकिन ANC से पड़ता है, and ANC इसकी काफी जादा बढ़िया है, बाकी रही latency की बात, तो gaming तो definitely कर सकते हो, इसको use करते वे, हाँ, अगर आप dedicated gaming करना चाहते हो, wired earphones are the best, and सबसे अची चीज़, इनकी stereo separation इतनी crisp है, कि आपको left के आबाज left वाले ear word में, right के आबाज right वाले ear word में, easily सु audio call recording, अब सुन लो, आपको एक बहतर आइडिया लग जाएगा, है, तो अभी जो TWS में टेस्स कर रहा हूं, these are the all new Realme Buds A6 Pro, and here flagship TWS है, Realme की तरफ से, तो अभी मैं अपने रूम में हूं, इंडोर कंडिशन है, बाक्राउन में कोई भी शोर शरावा नहीं है, तुछको मेरी अब आवाज कितने तो अच्य सो सुनाएं देरी है, काफी क्लिर है, काफी अच्य है, काफी अच्य हुए हुए, ऑके हांची है, तो मैंने एंडोर करणी ए फुल स्तूद पे चल रहा है, मैं फन के नीचे हूं, और बाक्राउन में कोई शोर शरावा होना है, तो अभी मेरी तेरी आवाज में भी 60 पे हो ट्राफिक यावाज पक्ती पे हैं अब दोस्तों बैट्री बैकपप के आए में बात करते हैं लेकिन उससे पहले उस चीज़े में आपको क्लीर कर दो देखो, Oppo Enpo Air 3 Pro से ये ANC में better है, calling में better है, battery में better है and overall मुझे इनकी build quality भी slightly better लगती है लेकिन, Oppo में by for sure music अभी भी top notch है and इस price range में वो still top पे बैठे हुए उनसे बहतर, अभी तक तो कोई TWS music प्रोवाइड नहीं कर रहा है इस price bracket में and दूसरी चीज़, OnePlus Buds 3 से Realme Buds से 6 Pro better sound करते है मतलब music quality better है, ANC बराबर है लेकिन calling OnePlus वाले में better है and battery more or less same है तो अभी आपकी topmost priority calling है, then OnePlus लो और music है, then Oppo लो and अगर आपको सबसे versatile and most value for money TWS से है then Realme Buds से 6 Pro लो चलो, अब finally battery car में आपको बता देता हूँ तो LDAC on करके, ANC on करके and 50% volume पे मुझे almost 6 hours 30 minutes तक का playback मिला which is quite good to be honest मतलब, ANC के साथ, LDAC के साथ ही काफी अच्छी battery backup है and fast charging तो है ही तो overall आप बोल सकते हो, 35 to 40 hours के बीच में में बेको battery backup मिले with the case and by battery backup में मुझे कोई दिक्कत नहीं है whatsoever so आप definitely अपने 5,000 रुपे इन पे invest कर सकते हो अगर आपका further कोई सवाल है, सुजाव है please comment करके जरूँ बता देना and इस वीडियो को like, share, subscribe जरूँ करना channel needs your help and मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में until then, over and out